नमस्कार, आप देख रहे हैं SMP jharkhand. क्योंकि जो हकीकत है वो दिखेगा। तो हम आइए चलते हैं विजुअल की तरफ। रांची की Traffic व्यवस्था और रांची की सड़कें, जो वीआईपी सड़कें हैं वो तो चमचमा रही हैं, लेकिन कुछ सड़कों, सड़कें ऐसी हैं जिनमें गड्ढे नजर आते हैं और हर हमेशा एक ही डर होता है कि कहीं गाड़ी फिसल न जाए या गड्ढे में हम गिर न जाएं। अब हम ओवरब्रिज पे आए हुए हैं, पहले हम आइए जानते हैं यहाँ पे कि वन वे है, उसके बावजूद भी हम क्यों आ रहे हैं इस रूट से।
क्या आपको पता है ये वन वे है?
नहीं, मुझे नहीं पता था।
हाँ?
नहीं पता था।
आपको रेडिसन ब्लू साइड से घूमना है, कडरू ओवर ब्रिज के पास से आपको सीधे नीचे से वन वे नहीं है, इधर निकलना है। वो आपको मेन रोड, रोड होता है और इधर जो है ओवर ब्रिज के नीचे से आते ही आपको वन वे है। इसलिए आइंदा सीधे रेडिसन ब्लू रोड पकड़ के कडरू ओवर ब्रिज के नीचे से होते हुए और सीधे आपको निकलना है।
ये बाइक्स वगैरह तो जा रहे हैं।
जी, टू व्हीलर का नहीं है, सिर्फ फोर व्हीलर थ्री व्हीलर का वन वे है।
ये यहाँ पे मेंशन्ड है क्या कहीं?
जी, आपको बोर्ड लगा हुआ था, आप ही लोग के जैसे कोई भाई सज्जन भाई जो है ठोक ठोक करके उठा दिए हैं।
कहीं पर मेंशन्ड है बोर्ड पर? अभी लगा है क्या? अभी लगा है क्या?
डेली डेली बोर्ड नहीं लगाया जाता सर।
तो सर अगर नहीं लगा रहेगा और मैं कल अगर रांची आऊँगा, मुझे कैसे पता चलेगा कि ये वन वे है या टू वे है? मैंने देखा, मैंने देखा बाइक्स जा रहे हैं तो मुझे लगा होगा हमारे लिए भी।
हमको जो आदेश एक ही नियम को बार बार जो है ना पेपर में छापा जाता है, नहीं बार बार आउट किया जाता है।
अगर कोई नया आ रहा है यहाँ, उन्हें कैसे पता चलेगा?
नया के लिए जो है आपको वन वे जो है आप आए हैं तो बिना जानकारी के आप ऐसे ही नहीं घुस जाएंगे।
नहीं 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 नहीं, कैसे, कहाँ से जानकारी लूँ मैं, कहाँ से?
आप रांची में घूम रहे हैं तो रांची के बारे में आपको कोई जानकारी नहीं है।
एक मिनट, एक मिनट,
अच्छा, हम रॉन्ग वे में हैं कि नहीं है?
आपको अपने आप में क्या लग रहा है, आप रॉन्ग साइड में खड़ा है या राइट साइड में?
ये मेरे पीछे जो गाड़ी हॉर्न बजा रहे हैं वो किधर के लिए बजा रहे हैं, किधर जा रहे हैं वो?
टू व्हीलर है, फोर व्हीलर।
सारी बातों को आप समझ रहे हैं और आप अच्छी तरह भी ये भी इस बात को भी जान रहे हैं, बखूबी जान रहे हैं कि रांची की Traffic व्यवस्था की स्थिति क्या है और कैसे है और कितने जवान तत्पर रहते हैं। कुछ चौकों की स्थिति ये है कि जहां पांच जवानों की ड्यूटी है वहां पे तीन जवानों से काम लिया जा रहा है और उनको ओवर टाइम दिया जा रहा है। तो जवान भी बोलने से कतराते हैं, ऑन द कैमरा कभी बोलते नहीं हैं। तो हम कम से कम अपनी जिम्मेवारी को भी समझे। हम हर जनता से एक ही बात कहते हैं कि यदि कहीं किसी रूट में हम जा रहे हैं, सिंगल रोड है, तो कम से कम हम अपने लाइन में कतारबद्ध खड़े रहें और एक रूट को खाली रखें ताकि जाम का सामना न करना पड़े। क्योंकि हर रूट में यह देखा जाता है कि हर किसी को ओवरटेक करने की आदत है कि पहले हम तो पहले हम तो पहले हम के चक्कर में क्या होता है कि ना हम ना वो, सबके सब एक ही जगह खड़े हो जाते हैं। जो अभी नज़ारा अभी आप देख रहे हैं, ये रांची के ओवरब्रिज के नीचे का विजुअल दिखा रहा हूं मैं आपको।
इस पे हम कुछ लोगों से पहले प्रतिक्रिया लेते हैं कि क्या रीजन होता है यहाँ जाम का। हम इस रूट में पहले चार दिन आए गए, पहले देखे कि सही में क्या यही स्थिति है, तब जाकर के हम चौथा दिन इस रूट का हम विजुअल लिए हैं। तो सही में हर दिन एक ही स्थिति होता है। हम आइए पहले कुछ लोगों से इस पे बात करते हैं। किसका दोष है?
सब पब्लिक लोग का दोष है, जबरदस्ती घुसा रहा गाड़ी इधर से उधर। लाइन से आएगा तो जाम नहीं लगेगा। हाँ।
आप बहुत देर से खड़ा होकर यही देख रहे हैं, आपको समझ में क्या आया?
हाँ।
यही
यही पब्लिक लोग का दोष है, अपना सीधा जाएगा लाइन से तो कोई जाम नहीं लगेगा। हाँ, पेशेंस कोई किसी के पास नहीं है, सब आग बका के एकदम घुसाते जा रहे हैं।
इन्होंने भी वही बातों को कहा कि पेशेंस किसी के पास नहीं है, हर कोई जल्दी में है, तो जल्दी का रीजन है कि जाम। अभी आप देखें इस रूट को, दूसरे साइड रूट को वन वे किया गया है, उसके बावजूद भी लोग अपनी बड़ी गाड़ियों को लेकर के आते हैं, जिसका रीजन होता है जाम। केवल टू व्हीलर के लिए पास है, फोर व्हीलर के लिए वन वे है, वहां बगल से रास्ता है लेकिन कोई जाता नहीं है, और शॉर्टकट के कारण ये आप लंबी लाइनों को देख सकते हैं क्या स्थिति है। जो कडरू की तरफ से जो रेलवे स्टेशन जो रूट जा रहा है, तो लोगों को भारी दिक्कतों का सामना आए दिन करना पड़ रहा है। किसी का ट्रेन भी मिस हो जा रहा है इस जाम के कारण। घंटों घंटा जाम हर हमेशा लगा रहता है यहाँ पे। और जवानों की कमी सबसे बड़ी जो स्थिति है रांची की, वो है जवानों की कमी। अब तो खास करके रांची वासियों को राम भरोसे छोड़ दिया गया है, क्योंकि चुनाव आ गया है। अब Traffic के जवानों को भी लगा दिया गया है इस चुनाव में। और रा-, रांची वासी समझें कि Traffic कैसे चलेगा, इसी पर हम आइए कुछ और लोगों से बात करते हैं। यहाँ पे मेन जाम का रीजन क्या है?
यहाँ का Traffic व्यवस्था सही नहीं है। आदमी एक है, रोड पांच है, कैसे होगा? फॉलो नहीं करते हैं ये। अब अपना जो हम लोग का जो Traffic डीएसपी है उनसे पूछिए, बोलते हैं हमारे पास सिपाही नहीं है, क्या करेगा आदमी? आप विशाल का दौरान देखिए ना, कार आ रहा देखिए, टेम्पो आ रहा देख लीजिए आप, उधर उधर कैमरा घुमाइए, देखिए वो सब न- देख लीजिए। पब्लिक तो सबसे बड़ा दोषी पब्लिक है, जान के वो जानता है कि खाई है वहीं जाके घुसते हैं।
तो आप पब्लिक से भी बातों को सुन रहे हैं कि लोग जान के भी अनजान बनते हैं। तो ये स्थिति है। वन वे को सबको जानते हैं कि यहाँ वन वे है, फिर भी गाड़ियों को लेकर के यहाँ पे आते हैं। अभी आप आम पब्लिक के बातों को सुन रहे हैं कि लोग कहते हैं, अधिकारी, बड़े अधिकारी कहते हैं कि हमारे पास सिपाही नहीं है, हमारे पास जवान नहीं है। तो ये जवान आएंगे कहाँ से, ये सिपाही आएंगे कहाँ से? यदि हम Traffic के जवानों को भी इलेक्शन ड्यूटी में लगा देते हैं तो रांची की यही स्थिति जो अभी आप देख रहे हैं, ये रांची के ऊपर ब्रिज के ऊपर का विजुअल है। ये, ये कटिंग के चक्कर में यहाँ पे हर हमेशा जाम हो रहा है। तो मैंने भी सोचा कि चलो मैं एक प्रयास करता हूं कि ये जाम खत्म होता है कि नहीं। तो मैंने अभी आप जो ये सामने विजुअल देख रहे हैं अभी आप एक जवान को, तो मैंने इनको कहा कि आप कम से कम वहां कटिंग जहां से रूट यू टर्न जो लोग ले रहे हैं, आप वहां एक बार खड़े होकर के देखें कि क्या होता है, ये रूट जाम होता है या नहीं। तो यदि ये एक जवान मात्र वहां जब खड़े हुए तो फिर क्या स्थिति होगी इस रूट का, वो भी विजुअल आपको इसमें हम दिखाएंगे। तो कम से कम कुछ जवान भी इस बातों को समझें और अधिकारी भी बातों को समझें कि जहां जवानों की एक्चुअल रहने की जगह है, यदि जवान वहां रहें, आप देख सकते हैं मैंने जवान को वहां पे एक बार रिक्वेस्ट किया खड़ा होने के लिए, अब देखिए आप ये रूट क्लियर हो गया, बिल्कुल जाम कहीं नहीं है। हम एक ही जगह हर जवानों को लगा देते हैं जितना जवान है, और उसके बाद हम भीसिल मारते रहते हैं कि रोड लाइन क्लियर हो जाए, तो होना कुछ नहीं है। एक तो हमारे पास जवान नहीं और दूसरे पास गाड़ियों की स्थिति आप देख सकते हैं कि हर दिन हर सड़कों पे रांची के काफी ओवरलोड रहता है, काफी ओवरलोड, खास करके सोमवार और शनिवार को खास करके भीड़ होता है, जबकि ये बात हर अधिकारी को पता है। उसके बावजूद भी हम हाथ पे हाथ धरे रहते हैं और इस जाम का कारण हम हर हमेशा हर रूट में होता है, हम बनते हैं और पब्लिक भी इस बात को समझती नहीं है कि कम से कम एक लाइन को हम छोड़ के रहें ताकि एक रूट क्लियर रहे, लोगों को आने जाने में परेशानी नहीं होगी और कहीं कोई जाम नहीं होगा। अब हम आ जाते हैं गड्ढों की बात हमने किया था आपको। ये देखें, ये पटेल चौक है रांची का। आज हम पिस्का मोड़ रातू रोड का विजुअल तो नहीं दिखा रहे हैं आपको, हम दूसरे रूट का विजुअल दिखा रहे हैं। ये देखें, यहाँ बगल में एक मॉल है, केएफसी भी है, उसके सामने का ये विजुअल, नाले का पानी रोड पे है और उसके बाद रोड का क्या स्थिति हुआ है वो आप देखें, गाड़ियां यहाँ रेंग रही हैं पटेल चौक में और यहाँ भी मात्र एक जवान और एक अफसर हमको दिखे, क्योंकि मालूम चला कि सभी चुनाव ड्यूटी में लग गए हैं। ये देखिए, हम सबूत के साथ बात करते हैं, हम कभी अंदाजे पे बात नहीं करते हैं, क्योंकि हम हमारा ये मोटिव है, क्योंकि जो हकीकत है वो दिखेगा। तो जो हकीकत है हम आपके सामने लेकर के आते हैं। हर एरिया के जो भी विजुअल होते हैं उससे आपको हम रूबरू कराते हैं कि कम से कम बड़े बाबू अधिकारी लोग इस बात को समझें और रांची वासियों को इन समस्याओं से निजात दिलाएं और हमारे रांची वासी कम से कम अपने जान जोखिम में ना डाल करके सही सलामत अपने घर पहुंचे, अपने गंतव्य तक पहुंचे। तो ये अधिकारियों का ड्यूटी है, ये बड़े बाबू जो एसी में बैठते हैं ये उनका जिम्मेवारी है कि कम से कम इन गड्ढों को देखें, इन जाम को देखें, इस समस्या को निजात दिलाएं। कम से कम अधिकारी इस बात को न भूलें, यही पब्लिक जो भीड़ में आज खून और पसीना बहा रही है, इसके ही टैक्स से इनकी सैलरी भी आती है। और जवानों की पूर्ति जो जगह खाली है उसको भरपाई करें। तो अब तो ऊपर वाले के भरोसे चुनाव भाई सामने है, रांची वासियों को छोड़ दिया गया है कि आप अपने मनोबल से Traffic को चलाओ और रूट में आप जाओ अपने गंतव्य तक, ये आपकी जिम्मेवारी है। तो इसीलिए हमने कहा कि रांची वासियों को ऊपर वाले के भरोसे छोड़ दिया गया है, तो हम भी आपसे यही रिक्वेस्ट करेंगे Traffic रूल्स को फॉलो करें, जहां सिग्नल है उसका उल्लंघन न करें। और एक रिक्वेस्ट हम बड़े अधिकारियों से एक और करेंगे कि जहां वन वे है कम से कम वहां पे एक बोर्ड, साइन बोर्ड जरूर लगा दें कि यहाँ पे वन वे है, तो हम Traffic व्यवस्था को सुदृढ़ बना पाएंगे और ये एम्बुलेंस भी आराम से पार होगा। धन्यवाद।
अपना ख्याल रखें, देखते रहें SMP jharkhand चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे।
Audio Jungle.